हेलो दोस्तों नमस्कार मेरा नाम राजा उस्ति और आज का ये जो वीडियो का स्टार्ट अप था उसका जो कन्फ्यूजन था आज उसी टॉपिक पर वीडियो है तो ये वीडियो देखता मत भूलना तो अगेन इस वीडियो की एक रिक्वेस्ट आई है और ये लिखते हैं नाम गाओं पता कुछ भी नहीं है क्योंकि ये अल्रेडी बहुत कन्फ्यूज है ये लिखते हैं हलो सर मुझे फोटोग्राफी सीखना चाहता हूँ लेकिन मुझे कुछ समझ में नहीं आता क्या केमरा ले लिया है या केमरा लेना चाहते है या वैडिंग फोटोग्राफी या फोटोग्राफी सीखना चाहते हैं बढ़ उनको ये समझ में नहीं आता है कि वो इस टार्ट आप कहां से करें तो उस सारे लोगों के लिए आजका ये वीडियो बहुत इम्पॉर्टेंट है और इस वीडियो में इन सारे questions के answer है कि अगर आपको photography सीखनी है, कहां से start करना है, आपको कुछ समझ में नहीं आ रहा है तो ये वीडियो in तक देखिएगा तो चलिए मैं सबसे पहले start करता हूँ कि photography सीखना है और उसका procedure क्या है तो अगर आप एक photographer नहीं है, अगर आप एक photographer बनना चाहते हैं तो सबसे पहला आपका जो काम है वो हता है study करना, थोड़ा सा पढ़ाई करना start करिए और पढ़ाई आप कहां करेंगे, तो आप सबसे पहले Google में जाएं, Google में जाने के बाद लिखें how to learn photography, जैसे आप Google में how to learn photography लिखेंगे, तो आपके पास धेर सारे blogs आजाएंगे, उन्हें आप थोड़ा सारे study करिए कि आपको किस तरगी से photography सीखनी चाहिए, और किस तरगी से photography को आप समझ सकते हैं अब इसमें एक और problem है, अगर आप हिंदी भाषी हैं, मेरी तरह आपको अंग्रेजी समझ में कम आती है या फिर नहीं आती है, तो उस condition पर आपको क्या करना चाहिए तो आप Google की ही मदद से हिंदी में भी बहुत सारे सीख सकते हैं, परन्तु आपको एक चीज बता दूँ, कैमरे को समझना उतना important नहीं है, जितना आपको समझना आपके thought को है सबसे पहले आप यह समझ लिजे कि भाई आप फोटोग्राफी में होता क्या है, फोटोग्राफी में दो चीजे बहुत important है, बहुत जादा important है, एक है light, दूसरी है framing अगर आपको light का sense नहीं है, अगर आपको framing का sense नहीं है, तो आप कभी भी पूरे life में अच्छी फोटोग्राफी नहीं कर सकते suppose आप ये ध्यान दीजे, कोई भी फोटोग्राफर अगर बनना चाहता है, वो सिर्फ ये generally लोग क्या करते हैं कि बड़े-बड़े camera के बारे में सोचते हैं, बड़े-बड़े lenses के बारे में सोचते हैं, बट overall light के बारे में नहीं सोचते हैं, तो सबसे पहले आपको study करना है lighting के उपर, आपको ये समझना है कि किस direction से कितनी quantity में light आएगी, तो आपकी images अच्छी दिखाई देंगी, अगर इसके बारे में आप जारा पैसा नहीं खर्च करना चाहते हैं, आपको लगता है कि यार बहुत पैसा लगता है फोटोग्राफी सीखने में, तो सही बात है मेर बहुत पैसा लगता है अगर आप किस institute में जाएंगे, इवन आप मेरे institute में भी आएंगे, तीन चार मेने के लिए तो कम से कम 50,000 रुपे का जुर्माना आपको भरना पड़ेगा, तो अगर आपको लगता है कि फ्री में फोटोग्राफी सीखना है, तो आप फ्री में फोट प्री में फोटोग्राफी सीखने के लिए क्या करना चाहिए, आप एक तो institute जोइन कर सकते हैं, दूसरा आप Google से सीख सकते हैं, तीसरा आप YouTube सीख सकते हैं, और सबसे पहले फोटोग्राफी में लाइटिंग सीखें, उसके बाद आप फ्रेमिंग सीखें, उसके बाद आप स तो रखता है, कुछ समझ में नहीं आता हम कहां से स्टार्ट करें, कौन सा कैमरा लें, तो बेसिक जो स्टार्ट अप है, उसके लिए आप बेसिक कैमरे से स्टार्ट करें, आप बहुत ज़ादा खर्च ना करें, अगर आप बहुत ज़ादा खर्च कर लेंगे, फिर आपको दूसरा मुझे सिर्फ फोटोघ्राफिश चीजर के लिए तो वो अलग चैप्टर है लेकिन है कि आपको अगर फोटोघ्राफिश से रिलेटेड तो आप बहुत आसानी से चीज़ों को सीख सकते हैと तो दोस्तों ये था मेरे simple सा टिपस तो भाई मेरे दोस्त जिन्हों के यह message किया है मुझे नहीं मालू है उनके लिए मेरा यह message है कि आपको अगर photography सीखना है तो that's it यह सबसे important चीज़ है फिर आपको कोई भी चीज रोक नहीं सकती है photography सीखने से उसके लिए तरीका हुई है कि अगर आप आपकास लिखना चाहते हैं तो Google की मदद लें YouTube की साहता लें और बहुत सारे blogs है जिनको आप पढ़ते जाएंगे तो आप आसानी से सीखते जाएंगे अगर आप पढ़ नहीं सकते तो आप सीख भी नहीं सकते हैं दूसरी बात कि आपको ये समझ में नहीं आ रहा है कि आप कहां जाएं तो सबसे अधसा तरीका है कि आप आप आफ लाइन जाके ही सीखना है तो आप देख लें कि आपके आसपास में कोई बहुत सा इंस्टिट्टीट हो तो आप वहां भी जा सकते हैं otherwise आप school.rajaavusti.com के पास भी आ सकते हैं याने की मेरे पास तो ये एक तरीका है दूसरी दूसरी तरीका ये है कि आप हमारा online course है school.rajaavusti.com जहाँ पर online courses available है आप वहां पर भी जाके हमारे online course को बाय करके भी photography सीख सकते है तीसरी बात कि दोस्तों आप में से सारे लोग जो लोग ये चाहते हैं कि आपको अच्छे अच्छे PSD बैगराउंड चाहिए आपके wedding album designing के लिए तो हमने हमारे एक website है psdraja.com फिर से लिख लें www.psdraja.com वहाँ पे हमने धेर सारे PSD अप्लोड किये हैं लेटेस्ट वाले अभी के तो अगर आपको लगता है कि आपको free upcast PSD चाहिए album designing के लिए तो आप वहाँ पे जाके उसे free upcast डाउनलोड कर सकते हैं दोस्तों आज का ये वीडियो आपको कैसा लगा आप हमें कमेंट करके जरूर बताएगा आज का ये वीडियो देखने के लिए आपका super super thank you and keep watching bye bye